Hey family, welcome back to my channel. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको बताऊंगी कि हम महिलाएं सिंदूर में ऐसा क्या चीज़ रखेंगे जिससे हमारे पति का किस्मत चमकेगा। आप सब जानते होंगे कि हमारे सनातन धर्म में सिंदूर को कितना पवित्र माना गया है। ऐसा माना जाता है कि आप कहीं यात्रा पर जा रहे हों और किसी भी सुहागन स्त्री को आपने देख लिया सिंदूर लगाए हुए तो आपकी यात्रा सफल हो जाती है। साथ ही हमारे हिंदू रीति रिवाज में ऐसा माना जाता है कि जिसकी भी शादी हो गई हो उन महिलाओं को सिंदूर तो अवश्य ही लगाना चाहिए। आजकल तो ऐसा हो गया है कि महिलाएं शादीशुदा होते हुए भी वो बिल्कुल भी सिंदूर लगाना पसंद नहीं करती हैं। तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। आपकी शादी हुई तो सिंदूर तो अवश्य ही लगाना चाहिए। सिंदूर लगाने से हमारे पति की किस्मत ही नहीं बल्कि हमारे सौभाग्य की भी वृद्धि होती है। सिंदूर को पारा और हल्दी के मिश्रण से बनाया जाता है और ऐसा माना जाता है कि जब हम महिलाएं सिंदूर को अपने सर के ऊपर लगाती हैं, माथे पे लगाती हैं, तो हमारा माइंड जो है वो शांत रहता है। तो इसलिए मैं बताना चाहूँगी शादीशुदा महिलाओं को, आमतौर पे हम महिलाएं तीज त्योहार में सिंदूर जरूर लगाते हैं। वैसे तो डेली ही लगाना चाहिए, लेकिन बहुत जो लोग हैं वो जॉब वाले लोग हैं तो वो सिंदूर लगाना पसंद नहीं करते हैं। पर आप थोड़ा भी लगाइए लेकिन ज़रूर लगाइए। और जब तीज त्यौहार में सिंदूर आप लगाएंगे तो आप कोशिश कीजिए कि अपने पति के हाथ से सिंदूर लगवाएं। ऐसा करने से आप पति पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ता है और प्यार बढ़ता है। तीज हो, करवा चौथ हो और जो भी सौभाग्य के लिए जो त्यौहार मनाई जाती हो, इसमें आप अपने पति से अपने माथे पे सिंदूर जरूर लगवाइए। सिंदूर लगाने से हमारा सौभाग्य तो बढ़ता ही बढ़ता है, साथ में पति की लंबी आयु भी होती है। अब मैं आपको बता दूं कि कौन सा सिंदूर भरवाना है पति के हाथ से तीज त्योहार में। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे जो आपकी शादी की सिंदूर है, जो शादी में सिंदूरा रहता है उसमें सिंदूर भरा जाता है। तो ऐसा करने से माना जाता है कि जो हमारे शादी में जितने देवी देवताओं ने हमें आशीर्वाद दिया है वो उसी तरह से वापस से हमें आशीर्वाद देंगे जब हम शादी वाला सिंदूर अपने पति के हाथ से मांग में भरवाते हैं तो। और यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप सिंदूर भरवा रहे हैं तीज या त्योहार पे, तो आपको एक दो बार नहीं बल्कि पांच बार सिंदूर भरवाना है अपने मांग में।
और जब सिंदूर डाल लेते हैं तो जो हाथ में लगा रहता है सिंदूर, उसे कितने जो हैं वो झाड़ देते हैं अपने हाथ को, अपने उंगली को। तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें, आप एक रुमाल रखिए। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि हम महिलाएं अपने सिंदूरे में यानी कि Sindoor ki dabbi में ऐसा क्या रखेंगे जिससे कि पति का भाग्योदय होगा। Sindoor ki dabbi में डालने के लिए आपको लेना है क्वाइन। ये क्वाइन चांदी का हो तो ज़्यादा अच्छा है। आगे मैं आपको बताऊंगी कि चांदी का ना भी रहे तो आप क्या ले सकते हैं। तो आप चांदी का क्वाइन ले लीजिए और किसी भी अच्छे दिन, शुभ दिन हो, आप तीज त्यौहार कर रहे हैं, उस दिन आप अपने Sindoor ki dabbi में वो क्वाइन को डाल दीजिए। और अगर आपके पास चांदी का क्वाइन ना हो तो आप एक रुपए का सिक्का लीजिए। एक रुपए का सिक्का आपको अपने Sindoor ki dabbi में डाल लेना है। आशा करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।